Hi mommies and daddies, welcome back to MomCom India. I am so excited for today's recipe because ये बच्चों के लिए नहीं, ये आपके और मेरे लिए है। आज हम आपसे शेयर करने वाले हैं एक ड्रिंक जो आपको डिटॉक्स में हेल्प करेगी और साथ साथ वेट लॉस में हेल्प करेगी। इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये डेली लाइफ में सबको डेफिनेटली यूज़ करने ही चाहिए, बट इस ड्रिंक के फॉर्म में आपको इन इंग्रेडिएंट्स का बेनिफिट बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो अब मैं पास ऑन करूंगी HomeChef Alison को, जो एक मास्टर शेफ हैं, एक सुपर मॉम हैं और हमें हेल्प करती हैं by bringing these yummy and healthy recipes for both mom, dads and the kids. Over to you Alison.
Thank you Mansi. आज हम बनाएंगे एक सिंपल वेट लॉस और डिटॉक्स ड्रिंक। ये ड्रिंक मैंने नए मॉम्स को भी ध्यान में रखते हुए बनाया है, इसलिए मैंने सिर्फ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स ही यूज़ किया है। अब ये इजी है बनाने में, बहुत इफ़ेक्टिव है और साथ में इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो हम यूज़ करेंगे वो है जीरे के दाने। अब जीरा जो है वो आपके डाइजेशन में हेल्प करता है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है और अगर कोई ब्लोटिंग या इन्फ्लेमेशन हो तो उसे रिड्यूस करने में भी बहुत हेल्प करता है। अब दूसरा इंग्रेडिएंट जो हम यूज़ करेंगे वो है सौंफ। अब सौंफ जो है वो बहुत ही रिच सोर्स ऑफ फाइबर है जो आपके बॉडी के हार्मफुल टॉक्सिन्स को रिमूव करने में हेल्प करता है। तो आपका पेट साफ रखता है और साथ ही में आपके वेट लॉस को बूस्ट करने में हेल्प करता है। हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट जो हम यूज़ करेंगे वो है मेथी के दाने। अब मेथी को तो एक मैजिकल दाना माना जाता है क्योंकि इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। विटामिन्स और मिनरल्स में हाई है, डाइजेशन में हेल्प करता है, वेट लॉस में तो डेफिनेटली हेल्प करता है क्योंकि ये एक डिटॉक्स की तरह काम करता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट, अगर आप एक नए मॉम हो तो ये ब्रेस्ट मिल्क इंक्रीज़ करने में भी हेल्पफुल है। हमारा आखिरी इंग्रेडिएंट है हल्दी। हल्दी के तो बहुत अच्छे हेल्थ बेनिफिट्स है। इनफैक्ट, uh, इसको एक नेचुरल हीलर माना जाता है। इस सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि अगर बॉडी में कोई भी इन्फ्लेमेशन हो या ब्लोटिंग हो, ये इसको रिड्यूस करने में हेल्प करता है और साथ में एक बहुत बड़ा इम्यूनिटी बूस्टर भी है। तो चलिए अब हम बनाते हैं अपना डिटॉक्स ड्रिंक। तो सबसे पहले आप एक पैन में दो कप पानी डाल दीजिए। अब हम पानी को उबलने के लिए छोड़ देते हैं। जैसे ही उबलना शुरू करता है तो हम डालेंगे सबसे पहले एक छोटी चम्मच जीरा के दाने। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच सौंफ के दाने। अब डालिए आधी छोटी चम्मच मेथी के दाने और हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट है हल्दी। आप इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच उसमें डाल दीजिए और अच्छे से मिला के अब हम इसको बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। आप इसको धीमी आंच पे डाल के अराउंड आठ से दस मिनट के लिए इसको अच्छे से बॉईल होने देना। अब ये अच्छे से बॉईल हो गया है, मैं बस इसको थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ और हम इस ड्रिंक को सर्व कर लेंगे।
अब मैं इसको एक ग्लास में स्ट्रेन कर रही हूँ। अब आप इस ड्रिंक को दो से तीन बार दिन में कंज्यूम कर सकते हो। ये और भी इफ़ेक्टिव होता है जब आप इसको खाली पेट सुबह पियोगे। तो अगर आप चाय या कॉफ़ी पीते हो उसको स्किप करके आप ये पी लीजिए, ये टेस्ट में भी अच्छा है। और अगर आप इसमें थोड़ा सा शहद, हनी डाल दो, मैंने एक छोटी चम्मच डाली है तो इसमें टेस्ट और भी अच्छा लगता है, बट ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो हनी को स्किप भी कर सकते हो। ये एक इफ़ेक्टिव Weight Loss drink है और साथ में इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। ऑल्सो अगर आप एक नए मॉम हो और आपको वेट कम करना है तो ये डेफिनेटली हेल्पफुल है और साथ में ये आपका पोस्ट डिलीवरी रिकवरी में भी हेल्प करेगा। तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा एंड हमें बताना कि आपको कैसी लगी।
सो गाइज आई होप आपको ये रेसिपी काफ़ी सिंपल लगी होगी। मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी कि अपनी मॉर्निंग एक डिटॉक्स ड्रिंक से ही स्टार्ट कीजिए और आप सोने से पहले भी एक डिटॉक्स ड्रिंक ज़रूर लीजिए, क्योंकि हम मॉम्स को बहुत ज़्यादा टाइम अर्ली स्टेजेस में नहीं मिलता है, हमारे वर्कआउट्स मिस हो जाते हैं, हम जो प्लान्स बनाते हैं वो नहीं हो पाता, हम जो फूड अपने लिए प्लान करते हैं कई बार वो भी ऊपर नीचे हो जाता है। That's when things like these taken on a daily basis really really help us. हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करता है, हमारे Weight Loss में हमें हेल्प करता है और इसमें वो चीज़ें हैं जो ब्रेस्ट मिल्क में भी हमें हेल्प करती हैं। सो चाहे आप एक न्यू मॉम हो, चाहे आप एक न्यू डैड हो, go ahead and try this drink and let us know how did you like it. Thank you so much for watching MomCom India. Do subscribe to Alison's channel, link is in the description box. आपसे मिलेंगे अगले Sunday with another interesting recipe. Till then stay safe, stay happy everyone.